यंग बाइट्स में आपका स्वागत हैं मैं हूं पूजर ठाकर आज के हमारे आईडिये एक्स्चेंज के प्रोग्राम में मैं आपको मिलवाने जा रही हूं डॉक्टर नूराली जो की हार्ट सर्जन है तो आए ले चलते हैं उनके पास और जानते हैं उनके सफर के बारे में जी सर आपका स्वागत है यंग बाइट्स में शुक्रिया अपने हमें इस जंग बाइट्स में अपनी बात रखने का मौकर दिया और इस मादिम से मैं अपने दर्शिकों को भी बताना चाहता हूं कि मेरी जो शुरुवात हुई है एक क्रिमची गाउं है वहाँ पे वहाँ है कि आज मैं इस मुकाम पर पहुंच गया हूं कि कार्डिक सर्ज्री का हैड और प्रोफेसर हूं लेकिन शुरुवात बड़ी मुश्कल से शुरू हुई थी हमारी हम मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं कोई अफसर बनोगा जैं डक्टर बनोगा क्यों कि हर किसी की लाइफ म मैंने का एक ही मकसद हा कि जो मेडिकल बच्चे बढ़ते हैं वो ज्यादा जहन निशीन होते हैं और वो इंटलिजेंट होते हैं इसलिए मैंने चैलेंज लेके इसको सब्जेक्ट को लिया था उस वकर मेरे जहन में डाक्टर बना या इतना बड़ा यह बढ़ना इस तना मे टेंथ में पंचे तो टेंथ में आपको शोटी सी मसाल देना चाहता हूं कि हमारे टीचर से स्वामी राजी उनका नाम ता चाहिए मेरे काल में तो उनका बेटा मेरे साथ बढ़ता था तो उनका बेटा मेरे साथ बढ़ता था तो उनका एक दिन कहा कि बेटा मेरे साथ बढ पड़ रहा है कोई बुक्स जो ट्रिग्णो मैट्री थी तू मैंने उसको बोला गए यह क्या बट रहा है तू निया सब्चेक्ट है तो बोलता है वही यह तो एक्षाम में आएगा 20 नंबर इसके में मिलेंगे मैंने का यार मेरे को तो पताया नहीं है तो ऐसा हुआ कि यह ज पड़ी भी वहाँ ट्रिग्णो मैट्री की वह लाया मैं सारी सारी रात पढ़ता रहा और दूसरे अग्जाम दिया तो निस्तिजा यह हुआ कि जब हम पास हो गए तो मेरे नंबर उस से ज्यादा आए उस लड़के से तो वह टीचर ने मेरे को बलाया अपने अपने कमरे म नेक्स डी तो भूला यार मैं देख में एक अपने दिल से बोज उतारना त्यारता हूं मैं मैंने कह सर्काई क्या बादोगी कहता है मेरे दिल मेरे जा ताकर चिने मेरे दिल में ये बैम आया, मैंने ये कि आपको ट्रिक्नोमेट्री नी पढ़ाई भाहां पर भच्छों के साथ ना तो लेकर फिर बादो शाबाज दी कि तुने फिर भी नंबर ज्यादा लिये हैं इस गवी इस गवी इस महोल में तो मैं वड़ा कुछ हुआ इस बात पर कि ज कि उन्होंने अक्सर जो बात करें उनके दिल में थी और क्या ही तो इस तरह मेरे ज़स्ट ये इस मेडिकल फिल्ड में फिर आप कैसे आपने कदम रखा मेडिकल फिल्ड में से के फिर उसके बाद हम चले आए उदूंपर हाई स्केंडरी स्कूल में वहां पढ़ने लग रह हमने मेडिकल के बाद उसके बाद रिकार 12 में आगे मेडिकल में मेरे साथ एक ऐसा इस सिक्वेंस चलता रहा है इस बैज में आज तक भी ऐसा है कि कोई सर्ची चेंज़ जिवाई हैं पहले हमारे बैज में आई यसे फस्ट ये फस्ट इम हाई स्केंडरी बोर्ड में आया तो हमारे टाइम पहाई तो हमारे बैच में आई ऐसे अगर चलता गया फिर मेडिक कालेज में वहां पर फस्ट इयर में बाद मिस्टी सेपरेट हो गई अच्छा सेकंड प्राव में फिर इसमें और चींज़ आगी ऐसे ही फाइनल में फिर और चींज़ आगी और फिर अच्छी तरह से आपने बताए कि आप जैसे हाँ है उसकी शुरुआत में ओपन हार्ट सर्जरी आपने करना शुरू की तो कितना डिफिकल्ट आपके लिए रहा है देखेंगे आम लोगों को इतना पता नहीं होता कि इसमें क्या डिफिकल्टी जाती है और शुरुआत करना मैं जाता हूं बहुत बड़ी बड़ बड़ा एके डिफिकल्ट जाव है अब मैं बता हूं आपको कि हमारे कालेज में सबसे पहले मिशीन आई है नाइन्टी एट कि हमारे कालेज में सीडी हस्पिटल में डक्टर एमल गुपता हुआ करते थे उनके वज़ा से दर पहुंच गई उस पकर शाहत शेख साब के का दोर था तो स्किम्स में उन्होंने दिया एक इंस्टीट और एक जो इतनी बड़ी इक वात है कि उस टाइम पे ओपन हार्ट म दिखा जाए तो कि तना डिफरेंट्स कितना हुआ जैसे कि आपने बताया उस टाइम में और इस टाइम में काफी डिफरेंट्स है देखे इस में यह है कि देखो मैं जाता हूं कि उस वक्त की सोच कितनी ज्यादा अच्छी थी कि यह जहीं चाहिए होती है तो फिर यह चुड़े बच्चों की बात की जाए बड़ों की बात की जाए हाट की काफी प्रॉब्लम्स उनको आ रही है तो क्या सबसे बड़ा कारण रहते हैं इसमें हार्ट के दो दो प्रावलम्स है एक तो है कि क्योंकि इसकी बनावत इसनी कंपलेक्स है कि कहीं न कहीं इसका जोड तो तो रहता है दूसरा यह कि को एडिजिज आती है जैसे लाइफस्टाइल की डिजीज जेंग इन्फेक्शन की डिजीज जो के अश्र करती है तो इसको ब्राडर क्लासिफिशन में दो सोमेंट बैट करें गया है जिसमें बनावटी रिकावट है जैसे रिकावट एकिसम की सुराख होता है अब्स्रक्शन होती है रिकावट हो गई जा लीग हो गया वैल्व का होना यह चीजें होगी तो दूसरी है इसे एक रिमेटिक हाट डिजीज है उसका नाम लेने के लिए यह खासकर बच्चों में ज्यादा पाई जाती है क्या कारण क्या रहता है कारण ही होता है कि सोर्थ रोट इससे गले का खराब होना बार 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 बच्च्बन की बेर में पिर बार में जोड़ों में दर जाता है हमारे जो हैं एंवारिमेंट थोड़ा ठीक नहीं होता है तो ऐसे लोग जो इस सबसे बड़ा कारण हार्ट अटैक का क्या है हार्ट अटैक का कारण तो एक है कि जैसे कोई नाड़ी बलाग हो जाए तो आप आज की जो भी जनरेशन उनको उनके लिए क्या मैसेज देते हैं आपके उन्हें क्या करना चाहे ताकि ये सब बिमारिया नहीं लगे हो इसके लिए तो बहुत लिटरेचर आया हुआ है हर गाय बगाय हर जगाए हर जगा बेसकी कर लोग करते हैं कठा करके तो इसका जो सबसी बड़ा बजा यह है कि एक तो लोगों को अपनी लाइफ स्टाइल बदलनी बड़ेगी जैसे सेटेंटरी लाइफ को कम करना होगा एक्सराइज करनी है एस पर रूटीन प्लस फैट्स नहीं खानी है कम करनी है सिग्रेट कम पीने है पीनी नहीं है प्रेक्टर बेट वर्ट फार्मिशन हो था हाई रिस्क हमारे माधियम से जो भी वेर्ड साब को देख रहे हैं उनके लिए क्या मैसे देते हैं अप मैं तो यह जाता हूं कि अब्रावलम्स बड़ी बैती है आधी है गवर्मेंट लेवल बैती है आम लोगों को लेवल बैत है उनको आरेम के दूप कभी मतद मिल रही है इस ते पहले यह साब मुश्कल था पहले लेकर हम से हम एक बात और करना चाहता हूं कि जो कुमेंट है उनकी भी शाटेज रहती है कभी और तो उनको जाद टेंटरिंग सिस्टम मुश्कल हो जाता है जो जो मनी अधर प्रावल डॉक्टर नूरली काफी अच्छा मैसेज इनों ने आप लोगों के लिए तो क्या क्या प्रिकॉशन्स आपको लेने हैं यह डॉक्टर ने बताया आपको तो इसे पर आगे बढ़िए मुझे दीजिए जाद वीडियो जनलिस्ट अभी शेक के साथ नमस्कार